पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, मैं पूरे देश में एक मुहिम चला रहा हूं, लोगों को जोड़ने की मुहिम, देश को संगठित करने की मुहिम, सभी लोगों को भारतीयता के आधार पर इकट्ठा करने की मुहिम, और इस मुहिम में मुझे आपका साथ चाहिए। तो साथियों, मैं बताऊंगा ये मुहिम क्या है, कैसे शुरू की गई है और कैसे कैसे हम सब मिल करके वाकई भारत को एक मजबूत राष्ट्र बना सकते हैं, वाकई हम सब लोग संगठित होकर के भारतीयता के आधार पर देश को बहुत उन्नति के रास्ते पर ले जा सकते हैं, हम आगे बढ़ सकते हैं। साथियों, सबसे पहली चीज तो ये समझ लीजिए, हमें यदि तरक्की करनी है, यदि हमें आगे बढ़ना है, तो हमें सबसे पहला काम जाति, धर्म, भाषा, क्षेत्र, लिंग, इससे ऊपर उठना होगा और इससे ऊपर उठ करके ही देश तरक्की कर सकता है, देश आगे बढ़ सकता है। वरना हम देख रहे हैं पिछली सरकारों में भी, वर्तमान सरकार में भी, और जब से देश आजाद हुआ तब से ही आज एक खास तबका दो चार पांच प्रतिशत लोग तरक्की करते जा रहे हैं, आगे बढ़ते जा रहे हैं, और बाकी बाकी पचानवे प्रतिशत लोग पिसते जा रहे हैं, पीछे जा रहे हैं, जहां थे उससे और ज्यादा नीचे चले गए। और इसका एकमात्र एकमात्र सबसे बड़ा कारण है गलत लोग आकर के हम पर राज करते हैं, और वो राज इसलिए कर पाते हैं क्योंकि हम जाति धर्म के आधार पर बटे हुए हैं। तो यदि यदि हम चाहते हैं कि अच्छे लोग आए, अच्छे लोग लीडर बने, अच्छे नेता भी हमें मिले, तो सबसे पहले हमें संगठित होना होगा। और केवल एक चीज, केवल एक चीज है जो हमें जोड़ सकती है, और वो है भारतीयता। इसलिए मैंने पूरे देश में एक मुहिम शुरू की है, इसको हम भारतीयता की शपथ बोलते हैं। और हमें यह शपथ लेनी नहीं है, इसको मानना भी है। केवल लेनी नहीं है शपथ, हमें इस शपथ को मानना है। और शपथ क्या है मैं आपको बताता हूं। शपथ है, मैं, आपका नाम आएगा उसके बाद, किसी भी भारतीय के साथ जाति, धर्म, भाषा, क्षेत्र, लिंग या किसी आधार पर कोई भेदभाव नहीं करूंगी या नहीं करूंगा। मैं भारत के संविधान का सम्मान करूंगी, करूंगा, तथा मैं अपनी इच्छा से अपने नाम के साथ भारतीय शब्द जोड़ने को तैयार हूं। और साथियों, यकीन मानना, यदि यदि हर व्यक्ति अपने आप को केवल भारतीय मान करके केवल भारतीयता को ही अपनी पहचान बना ले, ये ये जाति धर्म के आधार पर भेदभाव करने वाले नेता, ये पार्टियां, ये समाप्त हो जाएंगी, क्योंकि वो हमें भड़काती हैं, क्योंकि हम बटे हुए हैं, और केवल केवल एक भारतीयता ही है जो हमें जोड़ सकती है। ये भारतीयता ही है। हम जो बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था, शुरुआत में और अंत में हम केवल भारतीय हैं, और यदि हम भारतीय बनकर कर जीना शुरू करें, जैसे मैंने कहा, हमें शपथ को लेना नहीं है, शपथ को जीना है, इसको मानना है, केवल बोल देने से काम नहीं चलेगा। जैसे मैंने अपने नाम के साथ भारतीय लगाया, Shahnawaz Chaudhary भारतीय मेरा नाम है, हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यही मिलेगा। और आपको इसको गैजेट करने की जरूरत नहीं है, डॉक्यूमेंट्स में चेंज करने की जरूरत नहीं है, स्कूल कॉलेज में नाम में बदलाव करने की जरूरत नहीं है। आप जो भी नाम अपना यूज करते हैं यूज करिए, लेकिन जब भी कोई पूछे तो अपने नाम के साथ भारतीय लगाइए, भारतीय बताइए। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर, जहां भी आप हैं अवेलेबल, वहां पर कोशिश करिए अपने नाम में एडिट करके भारतीय जोड़ लीजिए, पीछे जोड़ लीजिए, आगे जोड़ लीजिए। कई लोग कहते हैं साहब भारतीय क्यों जोड़ना, हम तो हिंदुस्तानी जोड़ सकते हैं, हम तो बहुत और भी नाम है देश के रहे हैं, हम वो जोड़ सकते हैं।
साथियों, हमारे देश के संविधान में हमारे देश का नाम भारत रखा गया, तो हमें संविधान का आदर करना है, जैसा इस शपथ में भी है, तो संविधान के हिसाब से हमारे देश का नाम भारत है। और यदि मान लीजिए आपको संविधान के हिसाब से नहीं चलना है तो भगवान श्री कृष्ण ने भी तो इस देश को भारत ही कहा, बताया ना, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, तो भगवान श्री कृष्ण की बात मान लो। लेकिन हमें अपने नाम के साथ भारतीय लगाना पड़ेगा, भारतीयता को जीना पड़ेगा। ये भारतीयता की मुहिम लोगों को जोड़ने का काम करेगी। अब इसमें मुझे आपका साथ कैसे चाहिए? मुझे पूरे देश में हर लोकसभा से हर बूथ पर कम से कम एक व्यक्ति चाहिए। देश में लगभग 10 लाख बूथ हैं, 10 लाख लोग ऐसे चाहिए जो सबसे पहले तो खुद इस भारतीयता की शपथ को लें कि मैं किसी भी भारतीय के साथ जाति, धर्म, भाषा, क्षेत्र, लिंग किसी आधार पर कोई भेदभाव नहीं करूंगा, मैं भारत के संविधान का सम्मान करूंगा और मैं अपनी इच्छा से अपने नाम के साथ भारतीय शब्द जोड़ने को तैयार हूं। और जैसे मैंने कहा, आपको अपना सरनेम ड्रॉप नहीं करना है, जो सरनेम लगाते लगाते रहिए। जैसे मेरा नाम देखेंगे Shahnawaz Chaudhary भारतीय, बहुत सारे लोगों ने सरनेम भी ड्रॉप कर दिया और केवल भारतीय लगा लिया। अगर आप ऐसा करना चाहें ऐसा भी कर सकते हैं। और गैजेट नहीं करना है, डॉक्यूमेंट्स में चेंज नहीं करना है, अपनी डिग्री अपने सर्टिफिकेट्स में कोई चेंज नहीं करना है, लेकिन बताते समय, बोलते समय, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जहां ज्यादा से ज्यादा हो सके आपने भारतीय अपने नाम के साथ बताना है। अपने विजिटिंग कार्ड पर लिखवा सकते हैं जहां चाहें, और ये विजिटिंग कार्ड के पीछे शपथ भी लिखवा सकते हैं। तो पहला काम तो खुद इस शपथ को लेना है और इस शपथ को जीना है। दूसरा, जैसे मैंने कहा, हर बूथ पर मुझे एक एक व्यक्ति चाहिए जो ये शपथ दिलाने का काम करेगा। अब आपने खुद शपथ ले ली, अब आपने अपने मोहल्ले पड़ोस को, अपने घर वालों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने आस पड़ोस के लोगों को ये शपथ दिलानी है। और ये शपथ कब दिलानी है? कम से कम हफ्ते में एक दिन दिलानी है, हर रविवार को, हर संडे को ये शपथ दिलानी है। सुबह 8 से 9 बजे के बीच में शपथ दिला सकते हैं या शाम को 6 से 7 बजे के बीच में शपथ दिला सकते हैं। एक घंटे का समय देश के लिए निकालिए, केवल सप्ताह में एक दिन। और यकीन मानिए दोस्तों, जिस दिन हम इस शपथ को जीना शुरू कर देंगे, जिस दिन हम इस शपथ को मन से स्वीकार कर लेंगे, यकीन मानिए ये जाति, धर्म, भाषा, क्षेत्र, लिंग के आधार पर होने वाले भेदभाव को हम मिटा पाएंगे। ऐसे नेता जो जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर हमारा शोषण करते हैं, जीत करके आ जाते हैं, इनको सबसे सबसे सटीक जवाब यही होगा कि हम धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर बटेंगे नहीं, अब हम धर्म और जाति के आधार पर लड़ेंगे नहीं। इसे शपथ को हमें जीना है और लोगों तक पहुंचाना है। मेरा टारगेट है कि देश का हर नागरिक कम से कम ये शपथ ले। और आप किसी पार्टी से जुड़े, किसी संगठन से जुड़े, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप किस जाति के, किस धर्म के, किस राज्य के, किस भाषा में शपथ को लेना चाहते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं देश की लगभग सभी भाषाओं में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा ये शपथ, ताकि आप अपनी भाषा में इसको शपथ को दे सकें। और फेसबुक पर भी डालेंगे, यूट्यूब पर भी डालेंगे, हर जगह इसको प्रमोट करेंगे। और मैं कुछ लोगों से अपील भी करना चाहता हूं, खासकर से हमारे जो पंडित हैं, मुल्ला मौलवी हैं, जितने भी लोग जहां पर प्रीचिंग करते हैं, टीचिंग करते हैं, पादरी हैं, ग्रंथी हैं, वो स, वो सब लोग इस भारतीयता की मुहिम में मेरा साथ दें, वो सब लोग आगे आए। महिलाओं से अपील करना चाहता हूं, वो आगे आए, कोई भेदभाव कर रहा हो तो उसके खिलाफ बोलें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को भारतीयता की शपथ दिलाएं। जितने भी टीचर्स इसको सुन रहे हैं, मैं उन सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अपने बच्चों को भारतीयता की शपथ दिलाएं। जिन भी स्टूडेंट्स को आप पढ़ाते हैं, खुद भी इस शपथ को मानें और दूसरों को भी प्रेरित करें। किसी भी पार्टी में रहिए, किसी भी संगठन में रहिए, क्योंकि देश, देश सबसे बड़ा है, पार्टी से भी बड़ा देश है, हमसे भी बड़ा देश है, परिवार से बड़ा देश है। देश है तो हम हैं, अगर देश ही नहीं तो। और देश मजबूत कब बनेगा? जब देश के नागरिक संगठित होंगे, इकट्ठे होंगे और हमें कोई बांट नहीं सकता। हमने संदेश ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाना है। आप डायरेक्ट डायरेक्ट मेरी टीम में जुड़ेंगे और अपने बूथ पर केवल सप्ताह में एक दिन एक घंटे का समय देश की इस मुहिम के लिए निकालिए। और ये भले मैंने शुरू की है, बट ये मुहिम जन जन की मुहिम होनी चाहिए। हमें भारतीयता की शपथ को हर व्यक्ति के घर घर तक पहुंचाना है और बार बार दिलानी है, बार बार शपथ लेनी है। आप भी हर सप्ताह शपथ लें और लोगों को भी हर सप्ताह दिलाएं। क्यों? क्योंकि लगातार लगातार अगर आप लोगों को पेनिट्रेट करेंगे, बार बार बताएंगे, तो लोगों को शपथ याद भी रहेगी और जब दिमाग में बैठ जाएगी, सबकॉन्शियस माइंड में चली जाएगी, तो लोग उसके हिसाब से व्यवहार भी करने लगेंगे। मैं उम्मीद करता हूं यह मुहिम बहुत रंग लाएगी और देश में जाति, धर्म, भाषा, क्षेत्र, लिंग के आधार पर होने वाले भेदभाव को मिटाने का काम करेगी, हम सबको जोड़ने का काम करेगी। मैं आपसे अपील करता हूं, जाति, धर्म, भाषा, क्षेत्र, लिंग के भेदभाव को मिटाने में मेरा साथ दीजिए, मेरा सपोर्ट करिए। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।